Hello friends, welcome to Sukaushal. Friends, आप सभी की इतनी हैवी डिमांड पे हमने MCQ सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें हम जो भी यूनिट आपको करवाएंगे उन्हीं यूनिट की फिर MCQs भी करवाएंगे आपको। तो आज की इस यूनिट में हमने जो हमारी प्रीवियस वीडियो है उसमें माइक्रो इकोनॉमिक्स कवर किया था, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड ही, अ, जो MCQs हैं वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो जो पहला हमारा MCQ है, जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है कि the price of burger increase by 22% and the quantity of burger demanded falls by 25%. This indicate that demand for burger is elastic, inelastic, unitary elastic और परफेक्टली इलास्टिक। क्या मतलब है इस क्वेश्चन का, क्या पूछा है इसमें? इन्होंने बोला है कि जो बर्गर है उसका प्राइस 22% बढ़ रहा है, 22% से बढ़ गया है जो बर्गर है उसका प्राइस, और जो उसकी क्वांटिटी डिमांड है, देखो प्राइस में जो चेंज है वो कितना आया है 22%, ठीक है। और जो डिमांड में जो चेंज है, क्वांटिटी डिमांड इन्होंने बोला, ये क्या वो भी लिख सकते हैं हम इसको, जो डिमांड में जो चेंज है वो आया है इसकी वजह से 25%। तो ये कि, तो हम इसको क्या बोल सकते हैं कि जो डिमांड है बर्गर की वो इलास्टिक है, इन इलास्टिक है, यूनिटरी इलास्टिक है या परफेक्टली इलास्टिक है। तो इनको समझने से पहले एक बार समझ लेते हैं कि अगर, अ, प्राइस में चेंज, कितना चेंज आने से डिमांड में कितना चेंज आए वो इलास्टिक होती है, इन इलास्टिक होती है, यूनिटरी इलास्टिक होती है। देखो ये होता है हमारे टाइप्स ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी, जो हमने उस वीडियो में किया भी था डिस्कस, कि प्राइस इलास्टिसिटी जो है वो हमारी परफेक्टली इन इलास्टिक हो सकती है, इन इलास्टिक हो सकती है, यूनिट इन यूनिट इलास्टिक, या इसको हम यूनिटरी इलास्टिक भी बोलते हैं, या इलास्टिक या फिर परफेक्टली इलास्टिक हो सकती है। अब ये कैटेगरी कैसे होंगी, देखो अगर परसेंटेज चेंज इन प्राइस ज़्यादा है और परसेंटेज चेंज इन डिमांड है ही नहीं, बिल्कुल जीरो है, तो वो हमारी डिमांड जो है वो परफेक्टली इन इलास्टिक होगी, यानी कि जीरो होगी। अगर प्राइस में चेंज ज़्यादा हो रहा है और डिमांड में कम हो रहा है, जैसे इसमें सेकंड ऑप्शन में है कि 6 ही परसेंट चेंज हो रहा है और प्राइस में 10% चेंज हो रहा है, तो हमारी जो डिमांड है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है, वो इन इलास्टिक होगी, उसको हम इन इलास्टिक बोलेंगे। और परफेक्टली इन इलास्टिक जब जीरो होगी, बिल्कुल कोई चेंज ही ना हुआ हो। और तीसरा ऑप्शन में है कि जब प्राइस चेंज इन प्राइस जो है वो और जो चेंज इन डिमांड है वो इक्वल है दोनों, अगर दोनों में चेंज इक्वल हो रहा है तो elasticity of demand equals to 1 होगी। और हमारा फोर्थ ऑप्शन में ये क्या कह रहा है कि परसेंटेज चेंज इन प्राइस तो कम है देखो परसेंटेज चेंज इन प्राइस तो दस है, लेकिन percentage change in demand fourteen है, यानी कि प्राइस में जो चेंज हुआ है उससे ज़्यादा है। तो ऐसे जो वो प्राइस इलास्टिसिटी है उसको हम बोलेंगे इलास्टिक, यानी कि एक से ज़्यादा है तो इलास्टिक, एक से कम है तो इनइलास्टिक। बिल्कुल सेम है अगर प्राइस में और डिमांड में चेंज तो वो यूनिटरी इलास्टिक होगा, और अगर ये इन्फिनिटी है यानी कि बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है तो वो परफेक्टली इलास्टिक होगा। अब हमारे ऑप्शंस क्या थे? हमारे ऑप्शंस थे कि इलास्टिक, इनइलास्टिक, यूनिटरी इलास्टिक। तो इसमें क्या हुआ, देखो जो हमारा बर्गर है, जो सॉरी प्राइस है बर्गर का, वो तो है ट्वेंटी टू परसेंट चेंज उसमें तो, और डिमांड में चेंज है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो डिमांड में ज़्यादा चेंज होगा, डिमांड में ज़्यादा चेंज है और प्राइस में कम चेंज है। तो ऐसे केस में हमारा क्या, कौन सा केस बना, तो ये बना हमारा ये इलास्टिक वाला केस। देखो प्राइस में कम चेंज है, डिमांड में चेंज है, लेकिन प्राइस से ज़्यादा चेंज है। तो ऐसे में हमारी जो डिमांड, जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वो क्या होगी, इलास्टिक, यानी कि मोर देन वन होगी, इलास्टिक होगी। तो हमारा ऑप्शन जो है वन, जो ए ऑप्शन है जो ये हमारा ठीक हो जाएगा, जो कि है इलास्टिक, यानी कि अगर प्राइस में ट्वेंटी टू परसेंट और डिमांड में उससे ज़्यादा परसेंट चेंज हो रहा है तो वो हमारी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है वो इलास्टिक होगी ऐसे केस में। ठीक है, दूसरा जो क्वेश्चन है उसमें क्या है कि contraction in demand is the result of decrease in demand, increase in the price of good concern, increase in the price of other goods, decrease in the income of purchaser. अब देखो कॉन्ट्रैक्शन इन डिमांड क्या होता है, देखो हमने कल डिस्कस किया था, जो हमारी प्रीवियस वीडियो है उसमें हमने डिस्कस किया था कि कॉन्ट्रैक्शन या एक्सटेंशन ऑफ डिमांड, और एक किया था हमने इंक्रीज और डिक्रीज इन डिमांड या शिफ्ट इन डिमांड कर्व भी जिसको हम बोलते हैं। तो ये क्या होते हैं, देखो कॉन्ट्रैक्शन जो है वो कमी होना है, और वैसे ही डिक्रीज जो होना है डिमांड में वो भी कमी होना है, लेकिन ये दोनों अलग-अलग चीज़ होती है। जो कॉन्ट्रैक्शन है इसका उल्टा होता है एक्सटेंशन। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब है खिंचाव, खिंचाव होने का मतलब कि डिमांड कम हुई, लेकिन किस वजह से कम हुई, प्राइस की वजह से। प्राइस में राइज होने की वजह से डिमांड अगर कम होगी तो उसको हम कॉन्ट्रैक्शन बोलेंगे। तो उसको हम क्या बोलेंगे, कॉन्ट्रैक्शन। अगर प्राइस में इंक्रीज होने की वजह से डिमांड कम हो रही है तो उसको हम कॉन्ट्रैक्शन बोलेंगे। लेकिन डिक्रीज इन डिमांड हम किसे बोलेंगे, ये अलग चीज़ होती है। ये भी वैसे तो कमी होना है, लेकिन इसको हम संकुचन बोलते हैं कि सं-, हिंदी में अगर बोले तो संकुचन, कि हमारी जो डिमांड है वो संकुचित हो गई, कम हो गई, किस वजह से, प्राइस में बढ़ने की वजह से। लेकिन डिक्रीज इन डिमांड जिसको हम डिमांड में कमी बोलते हैं, क्योंकि इकोनॉमिक्स में या लिटरेचर हम जिसे बोलते हैं इकोनॉमिक्स में, जो हर एक वर्ड का अलग मतलब होता है। जब डिक्रीज का मतलब यहाँ पे कमी से है और कॉन्ट्रैक्शन संकुचित यानी कि इसका मतलब है सिर्फ प्राइस की वजह से और इसका मतलब है अदर फैक्टर की वजह से जब डिमांड कर्व ही शिफ्ट हो जाता है। जब डिमांड कर्व हमारा ये था तो डिमांड ज़्यादा थी, डिमांड कर्व नीचे की तरफ शिफ्ट हो गया तो डिक्रीज हो गया डिमांड में। और ये कि-, किस वजह से होगा, प्राइस के अलावा जो अदर फैक्टर्स हैं, इसमें लिख भी रखा है other factors, this indicator of a decrease in demand when price remains constant but owing unfavourable change in determinants other than price, यानी कि प्राइस के अलावा जो अदर फैक्टर्स हैं जैसे कि इनकम हो सकती है कंज्यूमर्स की, या फिर फैशन में चेंज हो सकता है, रिलेटेड गुड्स की प्राइस में चेंज हो सकता है, तो उसकी वजह से जो डिमांड में डिक्रीज होता है, जो डिमांड में कमी आती है, यानी कि जो हमारा डिमांड कर्व शिफ्ट हो जाता है, उस लेफ्ट वर्ड शिफ्ट हो जाता है, उसको बोलते हैं डिक्रीज इन डिमांड। लेकिन कॉन्ट्रैक्शन ऑन डिमांड यानी कि जो प्राइस की वजह से कमी आती है। तो हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा कि इंक्रीज होने से प्राइस में जब जो चीज जो कमी होती है उसको हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन इन डिमांड। तो डिक्रीज इन डिमांड हमारा इसका सही आंसर नहीं होगा क्योंकि डिक्रीज इन डिमांड अलग चीज़ होती है। Increase in price of goods concern यानी कि जो गुड्स थी उसका प्राइस अगर इंक्रीज हो जाता है तब हमारा होता है कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन इसी का रिजल्ट होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या है, identify the price elasticity of demand when the percentage increase in quantity of a good demanded is smaller than the percentage fall in price. ये बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन जैसा ही सिमिलर सा क्वेश्चन है, उसमें उन्होंने अलग से मेंशन कर दिया था, इसमें इन्होंने थ्योरी की फॉर्म में लिखा। देखो क्या लिखा है, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड बतानी है हमें किस केस में, जब percentage change in quantity of goods यानी कि डिमांड चेंज इन क्वांटिटी, इसको हम डिमांड बोलते हैं, डिमांड में जो चेंज हुआ है, is smaller than percentage change in fall in price, यानी कि प्राइस में जो चेंज हुआ है उससे कम है हमारा क्वांटिटी में चेंज, यानी कि क्वांटिटी में कम चेंज हुआ है लेकिन प्राइस में ज़्यादा चेंज हुआ है। तो ऐसे केस में देखो, इसके लिए भी वही टेबल एक बार फिर से देख लेते हैं कि देखो प्राइस में तो हमारा प्राइस के कंपैरिजन में डिमांड में कम चेंज हुआ है, यानी कि प्राइस ज़्यादा चेंज हुआ है, डिमांड कम चेंज हुई है। अब प्राइस ज़्यादा यहाँ पे है दस पे और डिमांड ये छः ही है यहाँ पे, तो डिमांड में कम चेंज हुआ है, प्राइस में ज़्यादा चेंज हुआ है। तो ऐसे केस में जो हमारी प्राइस इलास्टिसिटी वो क्या होगी, इन इलास्टिक। तो इसका हमारा सही इन इलास्टिक होगी। अब इन इलास्टिक, लेकिन इसमें हमारे पास ऑप्शंस क्या दे रखे हैं, equals to one, greater than one, smaller than one और जीरो। तो अब इन इलास्टिक का मतलब होता है हमारा स्मॉलर देन वन, यानी कि इलास्टिसिटी हमारी क्या होगी, एक से कम। ये इस टेबल में गिवन भी है जो टेबल हमने की थी प्रीवियस वीडियो में कि देखो इन इलास्टिक का मतलब है ये लेस देन वन, यहाँ पे लिखा हुआ है लेस देन वन, जो इनइलास्टिक जब होगी, जब चेंज इन डिमांड जो है वो चेंज इन प्राइस से कम होगा, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन सी जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है हमारा टाइप्स ऑफ गुड से। अब देखो, in case of an inferior good the income elasticity of demand is. अब देखो इसमें हमारे, हमें दो कंसेप्ट पता होना चाहिए, एक तो है इंफीरियर गुड्स क्या होती हैं, दूसरा है इनकम इलास्टिसिटी के टाइप्स। तो इंफीरियर गुड्स क्या होती हैं वो समझते हैं पहले। देखो इंफीरियर गुड्स का मतलब है ऐसी गुड्स जो कि लेस डिजायरेबल है जब कंज्यूमर की इनकम इंक्रीज होती है, यानी कि ये जो इंफीरियर गुड्स होती है वो ये वो चीप गुड्स होती है, चीप मान लो एक तरह से बहुत चीप क्वालिटी की गुड्स होती हैं जो वैसे तो कंज्यूमर को बहुत मतलब अफेक्ट करती हैं, मतलब क्या एक उसकी लाइफस्टाइल का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन जैसे जैसे कंज्यूमर की इनकम इंक्रीज होती है वैसे वैसे वो इनकी डिमांड कम करता है। जैसे कि हम इसमें एग्जांपल लें, जैसे कि जैसे कोई नॉर्मली जैसे चावल खाते हैं, राइस का इसमें हम एग्जांपल ले सकते हैं। जैसे राइस डेली राइस कंज्यूम करते हैं कोई भी जैसे लोअर इनकम जो हाउस होल्ड्स हैं वो डेली राइस कंज्यूम करते हैं, लेकिन जैसे जैसे उनकी इनकम बढ़ती है थोड़ी सी भी, तो वो क्या करेंगे, राइस की जगह सब्सटीट्यूट ढूंढ लेंगे कोई और, क्योंकि अब वो ये सोचेंगे कि भाई जब ये, ये हम राइस इसलिए कंज्यूम कर रहे थे क्योंकि ये जो बाकी खाना है ना उससे ये सस्ता पड़ रहा था, लेकिन अब अगर हमें हमारे पास गेहूँ अवेलेबल है, वीट अवेलेबल है या कुछ और फास्ट फूड वगैरह ये अवेलेबल है, तो हम क्यों राइस पे डिपेंड रहें, तो हम ये खरीदेंगे, तो वो सब्सटीट्यूट शिफ्ट हो जाएंगे वो वीट पे या फास्ट फूड पे, जैसे ही उनकी इनकम इंक्रीज होगी। तो इनकम इंक्रीज होने से इंफीरियर गुड्स जो हैं उनकी डिमांड डिक्रीज हो जाती है, तो इनके बीच में नेगेटिव रिलेशनशिप होता है, इनकम किसके बीच में, इनकम के बीच में और क्वांटिटी डिमांड के बीच में, किसकी क्वांटिटी डिमांडेड, जो इंफीरियर गुड्स हैं, यानी कि इंफीरियर गुड्स के केस में जो डिमांड है वो डिक्रीज हो जाती है जैसे इनकम इंक्रीज होती है। और हमारे क्वेश्चन में क्या पूछा है, in case of inferior goods the income elasticity of demand is क्या होगी, नेगेटिव होगी ना। ने, देखो पॉजिटिव होने का क्या मतलब है कि इनकम बढ़ रही है, जैसे जैसे ये इनकम है, मान लो इनकम अगर बढ़ रही है तो डिमांड भी अगर बढ़ रही है, ये डिमांड है, डिमांड और इनकम दोनों बढ़ रही है, तो इनके बीच में क्या कैसा रिलेशनशिप है, पॉजिटिव, ठीक है। जैसे कि नॉर्मली हम देखते हैं जो नॉर्मल गुड्स के केस में होता है उनमें अगर इनकम बढ़ती है तो कस्टमर ज़्यादा डिमांड करते हैं उन नॉर्मल गुड्स की, तो वो उनकी डिमांड भी बढ़ती है, तो वो पॉजिटिव रिलेशन होगा। लेकिन इंफीरियर गुड्स के केस में क्या होता है, जब इनकम बढ़ती है तो जो इंफीरियर गुड्स की डिमांड है वो कम हो जाती है, जो डिमांड है वो कम हो जाती है, यानी कि नेगेटिव रिलेशनशिप होता है इनके बीच में, क्योंकि जैसे इनकम बढ़ती है तो वो दूसरी गुड्स के ऊपर शिफ्ट हो जाते हैं, जो उनको वो ये समझते हैं कि अब हमारा हमारी जो इनकम कम थी इसलिए ख़रीद रहे थे हम ये चीज़, अब हमारे पास और ऑप्शन अवेलेबल है, हमारे पास पैसे भी हैं वो ऑप्शन ख़रीदने के लिए, तो हम अब भी इस चीप क्वालिटी की गुड्स पे ही क्यों रहे हम, तो इसलिए वो शिफ्ट हो जाते हैं। तो इनके बीच में क्या सा रिलेशन होता है, इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कैसी होती है इन्फीरियर गुड के केस में, नेगेटिव होती है। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन सी ठीक हो जाएगा इसमें। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या है कि which of the statement is true. अब पहली स्टेटमेंट क्या है कि all inferior goods are Giffen goods, luxury goods are inferior goods, या फिर inferior goods don't have substitute. ये तो अभी गलत, हम इसको तो मान सकते हैं कि ये तो ट्रू है ही नहीं, ये ऑप्शन तो वैसे भी कट, क्योंकि अभी अभी हमने डिस्कस किया कि इन्फीरियर गुड्स ऐसी गुड्स होती है जिन जिनका कोई सब्सटीट्यूट हो, होता है, क्योंकि तभी तो वो इनकम बढ़ने पर उस सब्सटीट्यूट की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं। सब्सटीट्यूट क्या है, उनके पास एक और ऑप्शन अवेलेबल है, उस गुड्स की जगह वो दूसरी गुड्स यूज कर सकते हैं, तो इन्फीरियर गुड्स का सब्सटीट्यूट होता है। और इस लाइन में बोल रखा है कहीं नहीं होता, तो ये तो ऑप्शन यहीं पे कट हो गया। दूसरा है all Giffen goods are inferior goods. अब ये गिफिन गुड्स और इन्फीरियर गुड्स इनके बीच में क्या रिलेशन होता है, इस क्वेश्चन में हमें यही समझना है मेनली, तो तभी हम इसका अच्छे से आंसर कर पाएंगे। तो देखो गिफिन गुड्स क्या, इन्फीरियर गुड्स अभी हमने समझा कि इन्फीरियर गुड्स वो गुड्स होती हैं जो अगर कस्टमर की इनकम अगर कम है तो वो उनको खरीदता है, और अगर इनकम उसकी बढ़ जाती है तो उसको खरीदना बंद कर देता है। इनकम के ऊपर डिपेंड करती है इन्फीरियर गुड्स। लेकिन गिफिन गुड्स क्या होती है, देखो Giffen goods are those goods which are inferior, यानी कि ये इन्फीरियर नेचर की ही होती हैं गिफिन गुड्स, लेकिन इनका कोई सब्सटीट्यूट नहीं होता या इजीली अवेलेबल नहीं होता सब्सटीट्यूट, इसलिए कंज्यूमर जो है वो इन्हीं के ऊपर शिफ्ट रहता है। अगर उसकी इनकम बढ़ भी जाती है तो भी वो इन पे ही वो शिफ्ट कर ही नहीं पाता, वो इन्हीं के ऊपर ही यही गुड्स कंज्यूम करता रहता है जो गिफिन गुड्स होती हैं, जैसे कि वीट और ब्रेड। अब देखो अगर कस्टम जैसे हम मान के चले ये वीट गिफिन गुड्स कैसे माने हम, ज, ज, ये हमने उसमें भी डिस्कस किया था पिछली वीडियो में भी कि जो वीट है वो क्या है, ज, वो एक सस्ता प्रोडक्ट वीट या ब्रेड जो है वो सस्ते में मिल रही थी कस्टमर्स को, लोअर इनकम के लिए अगर हम जैसे मान लें, या किसी भी टाइप की इनकम, कोई भी गुड्स, वो उनके केस में गुड्स अलग हो सकती हैं। अब मान लो कि नॉर्मल पीपल है उसके लिए ब्रेड जो है वो उसको सस्ते में मिल रही थी, अब इसके लिए सब्सटीट्यूट क्या हो सकता है इजीली अवेलेबल होने वाला, ये मीट वगैरह या ये चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन अगर उसकी परचे जैसे उसकी इनकम बढ़ी या इनका प्राइस बढ़ा, वीट, वीट का प्राइस बढ़ गया मान लो, तो वीट का प्राइस बढ़ गया तो भी वो कस्टमर इनकी तरफ शिफ्ट नहीं करेगा, क्योंकि वीट का प्राइस जैसे ही बढ़ जाएगा तो उसकी परचेजिंग पावर कम हो जाएगी। परचेजिंग पावर कम होने का मतलब है, जैसे मान लो पहले दस रुपये था वीट का प्राइस, जैसे मान लो दस रुपये पर केजी था, ठीक है, और इ-, ये बढ़ के फिफ्टीन हो गया, तो फिफ्टीन हो गया तो वो क्या सोचेगा कस्टमर कि बाकी चीज़ों में पैसे लगाने से ज़्यादा अच्छा है मैं इसके ऊपर ही पंद्रह लगा लूँ, क्योंकि ये उसकी नेसेसिटी की चीज़ होती है। ये चीज़ भी और एक इम्पोर्टेंट है कि जो गिफन गुड्स होती है वो नेसेसिटी की चीज़ होती है, जिसके बिना कस्टमर मतलब उसको ख़रीदनी ही पड़ती हैं वो चीज़ें। तो चाहे उसकी इनकम बढ़ जाए चाहे प्राइस बढ़ जाए उस गुड्स का, उसको वो ख़रीदनी ही पड़ती हैं। तो ऐसी गुड्स जो है, और उनका इजीली सब्सटीट्यूट भी अवेलेबल नहीं होता इस, क्योंकि ये जो वीट है इसका सब्सटीट्यूट मीट कब होगा, जब इनका प्राइस थोड़ा सा सिमिलर सा हो। अब इसका प्राइस बहुत ज़्यादा हाई है, इसका मान लो फिफ्टी है, तो अब ये अगर पंद्रह है तो भी ये इससे तो सस्ता है, तो भी वो कस्टमर पंद्रह पे ही शिफ्ट रहेगा अगर उसका प्राइस बढ़ भी जाए। ये हमने लो, वो law of diminishing marginal utility जो है उसके केस, वो लॉ ऑफ डिमांड जो है वो ये कहता है कि प्राइस बढ़ने पर डिमांड कम हो जाती है, उसमें पढ़ा था गिफन गुड्स ये होती हैं। तो यानी कि गिफन गुड्स क्या होती हैं, ऐसी गुड्स जिनका कोई क्लोज सब्सटीट्यूट नहीं होता, लेकिन ये इन्फीरियर नेचर की गुड्स होती हैं, और इसीलिए हम इसमें बोलते हैं कि all Giffen goods are inferior, यानी कि सारी की सारी जो गिफन गुड्स होती है, ये वीट जो थी ये भी इन्फीरियर गुड है, लेकिन सारी की सारी इन्फीरियर गुड्स गिफन गुड्स नहीं होती। यानी कि कौन सी, अ, इन्फीरियर गुड्स फिर गिफन गुड्स नहीं होंगी, ऐसी जिनके, जिनका सब्सटीट्यूट अवेलेबल है। अब अगर ऐसी कोई चीज़ होती है, अब जैसे वीट और वो हमने अलग ले लिया, अगर बिल्कुल सिमिलर सी कोई चीज़ होती जैसे टी और कॉफ़ी हम लेके चलें, सिमिलर चीज़ होती जिनका रेट भी लगभग सिमिलर सा ही रहता है, तो वो उसका सब्सटीट्यूट होती है, वो इजीली सब्सटीट्यूट अवेलेबल होता है, तो इजीली अवेलेबल होगा तो ये इससे इस पे शिफ्ट हो सकता है, कॉफ़ी से टी पे शिफ्ट हो सकता है। तो ये जो है ये इन्फीरियर है लेकिन गिफन नहीं है। ऐसे केस में जब इनका इजीली सब्सटीट्यूट मिल जाए तो वो, अ, इन्फीरियर होती है, गिफन नहीं होती, और गिफन का सब्सटीट्यूट हमें नहीं मिलता। अगर ऐसा क्वेश्चन भी आ जाए कि जो गिफन गुड्स है उसका कोई सब्सटीट्यूट होता है तो वो नहीं होता, आपको वो गलत टिक करना। अगर ये ट्रू में ही ऐसे पूछ ले या ऐसे पूछ ले कि किसका सब्सटीट्यूट नहीं होता, तो वो गिफन गुड्स का नहीं होता, इन्फीरियर का होता है। और एक ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है जो इस पे ये क्वेश्चन भी है कि all Giffen goods are inferior but all inferior goods are not Giffen. यानी कि अगर हम ये मान लें ये इन्फीरियर गुड्स है, इतने बड़े ये इन्फीरियर गुड्स है, तो इसका एक छोटा सा पार्ट होती है गिफन गुड्स, तो जो ये गिफन गुड्स है ये इसका एक छोटा सा पार्ट होती है। इसका मतलब कि सारी की सारी जो गिफन गुड्स है वो इन्फीरियर तो होती हैं, लेकिन सारी इन्फीरियर गिफन गुड्स नहीं होती।
सॉरी सारे, हाँ यही है कि सारी कि सारी इन्फीरियर गुड्स गिफन हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन गिफिन गुड्स जो होती है वो इन्फीरियर ही होती है, इन्फीरियर नेचर की ही होती है। तो इस केस में हमारा जो ऑप्शन है वो लास्ट ठीक हो जाएगा, क्योंकि इसमें बोल रखा है कि all Giffen goods are inferior. ये मान, ये याद रखना आप, ये जो सर्कल है इसमें ये इन्फीरियर है, ये पूरा बड़ा सर्कल और इसका छोटा सा पार्ट है गिफिन। तो इस लाइन में यही बात हमें बोल रखी है, तो ये ट्रू हो गया ये ऑप्शन हमारा। तो आज की वीडियो में हम यही पांच क्वेश्चंस डिस्कस किए हमने। ऐसे ही हम इंक्रीज भी कर सकते हैं अगर किसी यूनिट में ज़्यादा क्वेश्चंस अगर बन रहे होंगे। अब हमने इस वीडियो में वो टॉपिक डिस्कस किया था माइक्रो इकोनॉमिक्स। माइक्रो इकोनॉमिक्स के भी हमने इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड तक का जो टॉपिक था उसके से रिलेटेड पांच क्वेश्चंस डिस्कस किए। आपको, आप हमें टेलीग्राम फॉलो चैनल पे फॉलो कर सकते हो, जिस पे आपको सभी वीडियोस का पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ नोट्स आपको फ्रीली अवेलेबल होंगे Telegram channel पे। इसके अलावा आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो लेटेस्ट अपडेट के लिए। और जो सारे कमेंट्स काफ़ी बच्चों के आए हैं कि डेली वीडियोस के लिए, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि हम डेली वीडियोस बनाएं, लेकिन अभी आपको भी पता है कि इस जो पहले जो है ऐसा सीईटी का मेंस का कोई इतना वो था नहीं कि होता था और उसमें commerce का इतना सिलेबस आता था, तो अभी अलग-अलग जगह से कलेक्ट करना पड़ता है सिलेबस, तो इसीलिए थोड़ा लेट हो रहा है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि डेली हम आपको वीडियो अवेलेबल करवाएं। बस आप हमारे चैनल पे जुड़े रहें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बनाने का और ज़्यादा से ज़्यादा आपको, अ, सब्जेक्ट मैटर जो है वो प्रोवाइड करवाने का। Thanks for watching.